तो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारी इस YouTube चैनल में और गाईज आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि दोस्तो यहाँ पे WhatsApp के application में जब भी आप किसी को calling करते हैं तो फिर voice यहाँ पे voice message send करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपके phone में इस तरीके से लिखा हुए रहते है WhatsApp cannot record now as Google is recording तो यह जो problem है WhatsApp के application में आ रही है तो इस problem को कैसे आप सभी लोग solve कर सकते हैं वो मैं आपको गाईज आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा end तक watch करिए और गाईज अभी तक आपने इस वीडियो को like नहीं है तो like कर दिए और हमारे चैनल को subscribe भी कर लिजिए तो गाईज चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो guys basically यह जो problem है वो whatsapp में आ रहा है जब भी आप किसी को calling करते हैं यह तो फिर voice message यहाँ पर आप सेंड करते हैं तब ही यह जो problem है वो आपको देखने को मिलता है तो यहाँ पर दोस्तो जो तरीका मैं आपको बताऊंगा उसको आपको step by step अपने phone में follow करना है फिर आपकी problem 100% solve हो जाएगी तो सबसे पहले तो गई यहाँ पर आपको क्या करना है आपको सबसे पहले setting में आना है और यहाँ पर आने की बाद यहाँ पर आपको application का option देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको click करना है उसके बाद friends यहाँ पर आपको manage apps करके option देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है उसके बाद यहां पर आपको सर्ज बार पर क्लिक करना है और यहां पर आपको WhatsApp लिख के सर्च करना है जिसके बाद आपको इसको open कर लेना है उसके बाद friends यहां पर open करने के बाद आपको यहां पर एक option देखने को मिलता है force stop करके तो आप जो अपने phone में force stop कर लिजिये तो अगर इसे problem आपकी solve हो जाती है force stop करने के बाद तो दोस्तो आपको बिल्कुल भी कुछ भी नहीं करना है बढ़ force stop करने के बाद दोस्तो फिर भी problem solve नहीं हो रही है तो आप इस application को uninstall कर लिजे और uninstall करने के बाद दुस्तो आप सबी लोग इसको फिर से प्लेट जोर से डॉद्लोड कलीजिए ओके तो uninstall करने के बाद आप यहां पे प्लेट जोर में आईए और इसको फिर से डॉद्लोड कलीजिए अपने फोन में फिर आपकी प्राब्लम 100% सौलव हो जाएगी तो गाईज इसी तरीके से आपसे भी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे